वीगार्ड प्रिजेंट्स कौन जीत रहा है? को पावर्ड बाई सेंसुडाइन एंड विमल बोलो जुबा केशरी का गारंटी दी रहे कि काला धन लाएगा का हुआओ के धन का? उधन को ले जाकर के पूंजी पत्रियों को दे दिये हैं तो जब गोट दालने जाईएगा तो कॉरोना काल याद रखेगा कि कैसे बेबसी में, कैसे लाचारदी में हम लोग को गरीबों को छोड़ दिया था इस सरकार ले गंगा मैया में लाशे भर गई थी लाच जलाने की जगा नहीं रहे गई थी लपड़ी नहीं मिल रही थी स्वास्त का कोई प्रबंद नहीं था देजबाल का कोई प्रबंद नहीं था किसी के लिए हाँ जब वोट दालने याद रखेगा जाएगा तो ये याद रखेगा कि कैसे हमारे नौजवान बेटा बेटी घर बैठी नौजवानों को ये बोला गया कि अगनी वीर की हम लेकर आए हैं योजना उसमें 18 में भरती होएंगे और 22 में घर वापस आ जाएगे अरे तो भाई 20-40 साल तो हम उम्र है जहां पर लड़का या लड़की अपना जीवन बनाता है तो ये वो ही उम्र में हमको रिटायर कर देंगे तो कैसा जीवन, कैसा भविश, कैसा विकास जो सरकार हमारी युओं का न विकास चाहे वो देश का विकास कैसे चाह सकती है तो हम लोग कोई सरकार को हटाना है और इस सरकार को उपको से तभी हटाना हटा पाएंगे जब हमके, हम उनकी वो सारी बाते याद रखेंगे जो कि हम लोग के खिलाफ गई है नोटबंदी हो गया, करोना हो गया, पूंजिवादी हो गया, सामंतवाद हो गया, जाती भेदभाव हो गया, धर्म के नाम पे भेदभाव हो गया विकास के नाम पे कुछ काम ना करते हैं बस गैरिंटी गैरिंटी पोश्टर हर जहां लगा देते लेकिन जमीनी असलियत क्या है यो आप लोग से जादा कोई अच्छे से नहीं गानता होगा महिलाओं के साथ जो शोशन हो रहा है शोशन करने वालों का जो ये सरकार साथ दे रही है उसको ध्यान में रखेगा जब आप वोर दाने जाएगा कटरूआ रेप केस याद रखेगा मनिपूर में जो हमारी बहन के साथ शोशन हुआ उसको याद रखेगा अभी करनाटक में जो इनके MLA रहे उनका मोदी डिजा के परचार कर रहे थे उसको चुआ रखेगा महिला भी तो अपना वोट देगी न महिला इस बार इस चुनाव में 49 करोड महिलाएं वोट दालने वाली है 96 करोड में से तो आप लोग का हर एक वोट की एहमियत बहुत जादा है जब वोट दालने जाईएगा तो सोच समझ के दालिएगा जब हम लोग जैसे आपने बोला कि एक संगटन होना है तो एक पार्टी को वोट दालना है महागडबंधन से गाजीपूर की सीट पर साइकिल को निशान मिला है साइकिल कब फ्रत्याशी खड़ा हुआ है